हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी का मेरे सी यूड चैनल पर जिसका नाव है मिश्राजूकेशन जहां पर हम लोग यूपी जी लेक्च्छर फ्रिजिक्स की त्यारी कर रहे हैं और हम लोगों ने इलेक्रिसिटी पोर्शन स्टार्ट किया हुआ है इलेक्रिसिटी पोर्शन में हमने काफी टॉपिक कवर कर लिया है जिसके वीडियोस आपको लिंक्स में मिल जाएंगे आप वहां जाके वीडियोस को भी देखे और उस पर हमने लेवल के क्वेश्चन भी देते हैं ताकि आप अपने प्रेक्टिस करके स्ट्रॉंग मना लें तो यहां पर आपको वीडियो मिलेंगी और जो आपके contents होंगे यानि study material होंगे या questions होंगे या आपको टेस्ट होंगे वो हमारे telegram group के तुरू मिलेगा जिसे आप नीचे दिये गए link से follow कर सकते हैं तो आप एक बार अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहें तो मेरा आप से request है कि आप पहले की वीडियो देखें अगर अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को like करें और चैनल को subscribe करें सब्सक्राइब को भी प्रेस करें ताकि वीडियो को update आप सबसे पहले देख पाएं साथी साथ मैं आपको यहां बताना चाहूंगा कि यह electricity portion complete होने के बाद मैं लोगों ने मेरे से request कि mechanics portion start किया जाए तो जरूर मैं mechanics portion करना चाहूंगा फिलाल यह electricity portion करते हुए हम आगे बढ़ेंगे और जो आप देखेंगे previous year questions में इसमें questions काफी बनते हैं और यह काफी अच्छा इंट्रेस्टिंग topic होता है और जल्दी हो जाता है इस वज़े से मैंने इसको सुरूर गया और mechanics में है mechanics में आपको हर एक point को analyze करने की जरूरत पड़ती है आपको हर एक point पे ध्यान देने के जरूरत होती है साथी साथ अगर हम बहुत पहले कर लेंगे और exam time में करेंगे तो हमें confusion होने लगता है तो मैंने एक strategy यह बनाया कि हम mechanics को उस समय करें जब हमें जरूरत बस जस जाने वाले हो या कुछ दिन पहले ताकि हमारे चीज़े अगना फ्रेश रहे और exam में जाकर हम अच्छा प्रफॉर्म करें तो चली आज वीडियो की सुरूबात करत और उसकी वज़े से हमने magnetic field calculate की इसके आप वीडियो पहले देख सकते हैं फिर हम लोगों ने करेंट कैरिंग लूप लिया एक लूप लिया जिसमें current flow कराया और उसके axial यानि अक्षिय बिंदू पर हमने क्या किया magnetic field निकाला तो यह बाते हो चुकी है अब आगे चलते हैं और बायो शावटला के application में एक और application बड़ा फ्रिक्मेंटली पूछा जाता है वह सोलेनाइट का तो सोलेनाइट का magnetic field हम लोग निकाल सकते हैं using the बायो शावटला as well as using ampere's law हम यहां पर दोनों करेंगे क्योंकि मेंस की भी बाते कुछ हम लोग यहां पर मान के चलते हैं कि ह हम अपने आपको में अगर देख रहे हैं तो हमें यह derivation देखने को मिल सकता है जहां पर आपको return exam देना पड़ेगा तो आप इसको इस derivation को भी देखें आगे चलके हम जब क्या करेंगे अब यूज करके solenide की वज़े से magnetic field निकालेंगे उसको भी जरूर देखिएगा वह थोड़ा असान पड़ता है यह थोड़ा आपको लेंदी पड़ता है बट आप दोनों के लिए त्यार रहे हैं क्योंकि आपको मेंस में face करने को मिलेगा तो चले शुरू करते हैं आज के से topic का सुरुवात करते हैं और वो होगा magnetic field due to solenide तो पहले हम लोग solenide जानने की कोशिस करें तो सबसे पहले जैसे हमेंने बोला कि आपको solenide जानने की ज़रूत है solenide कि क्या होता है तो यह होता क्या है कि अगर हम क्या करें एक hollow insulated hollow insulator यह क्या करें बेस ले लें और इस पर हम क्या करें वायर की वांडिंग कर दें वायर की वांडिंग कर दें या इस तरीके से वायर से घराव कर दें या वायर इस पर लपेट दें ठीक है वाइर के materials usually copper के होते हैं, aluminium के होते हैं, तो अगर हम copper या aluminium के wire को किसी non-conducting base पर क्या कर दें, non-conducting cylindrical base पर अगर wound कर दें, तो जो resulting device होगी, उसे हम क्या बोलेंगे, solenite बोलेंगे, और हिंदी में बोलना चाहें, तो इसी को अपने पढ़ा होगा, एक term परिनालिका, तो यह आपकी क्या होगी, solenite बोले जाएगी, ठीक है, अब हम क्या करें, इसमें अगर हम current flow कराते हैं, अगर माली जी हमने इसे क्या क्या किया, किसी source से connect कर दिया, तो अब क्या होगा, इसमें current जाएगा, और current जाने के कारण यहाँ पर क्या होगा, magnetic field होगा, produce होगा, अब हमें इसी magnetic field की analyzation या इसी magnetic field की study करनी है, यूजिंग बायो शावटला, यानि बायो शावटला का use करके हम find करेंगे, कि magnetic field का यहाँ पर क्या भी heavier होगा, तो चलिए करते हैं, पहले हम लोग solenite की definition लिखते हैं, फिर हम लोग, बायो शावटला का use, तो solenite क्या है, इफ कॉपर और एल्मूनियम wire is wound over is wound over a cylindrical cylindrical non-conducting base Cylindrical not conducting base Then resulting device Resulting device is called solenoid इस जानी हम क्या करें हिंदी मीडियम के स्टुडेंट्स अब अब एस्पेरिंट लिख सकते हैं कि अगर हम किसी बेलनाकार अचालत पर या कूचालत पर अल्मुनियम अथवा कापर के वायर को या तार को लपेट दे तो जो डिवाइस बनेगी जो आपकी यंद्र बनेगी जो आपकी डिवाइस होगी उसको हम क्या बोलेंगे सुलेनाइट बोलेंगे चलिए यह बात हमको समझ में आई अब हम क्या करेंगे इसमें current flow कराएंगे और magnetic field find करने की कोसिस करेंगे ठीक है तो अब next topic जो हमारा है magnetic field due to solenoid यानि किसी solenoid के कारण चुम्ब की छेतर कि तो अगर थोड़ा सा solenoid को यहां पर आप देखें यहां पर अक्सर infinite solenoid ले लिया जाता है ठीक है इस ओ है infinite solenoid लिया जाता है तो infinite solenoid लेने पर क्या होगा यह थोड़ा सा थिन और जो थिकर की बात है वह हम लास्ट में करेंगे फिलाल मैं infinite solenoid ले रहा हूं और आप देखिए यह कुछ इस तरीके का आपका क्या होगा कि solenoid का construction होगा इसकी अपने क्या होगी एक एक्सिस होगी अक्षोगी इस लेंडर का क्या होता है एक इसको क्या सबिल लेंगे इसकी साइस होता है तो इसको हम क्या मालनेगे इसका आकक्सिस मालनेगे ठीक है अगरteri श्राइंगे कों होगी direction में current flow होगी तो आप देख सकते हैं कि इधर anti-clockwise direction में आपको current का direction मिल रहा है और यहां पर clockwise जिसकी वज़े से magnetic poles जो create होंगे क्योंकि आपने पढ़ा कि current का magnetic behavior होता और magnet में इस पोल होते हैं तो यहां पर पोल्स क्रियेट होंगे तो यहां पर कुछ पोल क्रियेट होगा और यहां पर कुछ और पूल क्रियेट होगा दो ही पोल होंगे तो अपोजिट पोल्स क्रियेट होंगे अभी हम बात करेंगे कौन से कौन से एंड पे कौन सा पोल क्रियेट होग तो जैना इसको हम लोग अपने हिसाब से फिगर मनाते हैं जिसमें हमें जरूरत किलेशन कर पाएं तो हमने क्या किया थोड़ा सा बड़ा ये कुछ इस तरीके से बनाया और फाइनाइट होने की वज़से इधर भी आपकी क्या है, सुलिनाइड है और उधर भी है तो हमने क्या किया इसी axis पर एक point P ले लिया इसी axis पर एक point P ले लिया जिस पर हम magnetic field निकालना चाहरे है अब turns आपके कुछ इस तरीके से होंगे और आगे की तरफ बढ़ते जाएंगे तर्स अब infinite लेने की वज़े से हम लोग टर्ण टोटल टर्ण लेकर हम लोग क्या लेंगे number of turns पर यूनिट लेंगे ठीक है तो यहां पर हम लोग पर यूनिट लेंग तो इस पॉइंट पी पर किसी मालिज यहां पर हमने एक छोड़ा सा कि एलिमेंट ले लिया दी एक्स इस दी एक्स में जितने भी आपके क्या होंगे number of turns होंगे वाइस तरीके से आपकी क्या होगी कॉइल चले की तो यह इस डी एक्स लेंथ में जितने कॉइल के number of turns आएंगे उसमें करेंट लोगी और उस सिस्टम की वजह से यहां पर क्योंकि हमने पढ़ा है कि जब किसी लूप में करेंट फ्लो होती है तो एक्सियल पॉइंट पे कितना मेंग्नेटिक फिल्ड होता है पहले यह पढ़ा फिर हम लोगों ने पढ़ा कि अगर नमबर आफ टन्स एंड कर दें तो क्या मेंग्नेटिक फिल्ड आएगी तो चुकि हम यहां पर देखेंगे तो यह लूप ही जैसा दिखेंगे अगर छोटर से एलिमेंट हमने डी एक्स लिया तो हम इसका एक्सप्रेशन डारेक्ट लिख सकते हैं अच्छा अब हम लोग क्या कर लें सेलेक्ट कर लें कि यह माल लेते हैं यह पॉइंट एंट एम है यह पॉइंट मन है नीचे आफ का एंडा से और यह अब यह देखते हैं कि यह एक्सेस के साथ अगर एंब को मिलाते हैं तो यह एंगल थीटा बनाता है कितना मनाता है theta और हमानली जे एक 16 बनाना है तिटीचा और अब इन दोनों पॉइंट के बीच में और पी पॉइंट के बीच में यानि में और जाब के का The distance बहुत माइनश और भी और यहीं अलब जरूर और वह कितना होगा वो उसको हो निकालने के लिए आपको डालना पड़ेगा यहां पर perpendicular, तो यह जो extra distance आपको दीख रही है, वो आपके mn, that means mp और mn के mp और mp के बीच का distance होगा, मतलब extra distance जो आपका है, इनके बीच का जो difference है, वह आपका यही होगा, इसको आप क्या कर लिजे, q man ने दिजे, तो यहाँ पे qm जो होगा वह एक्स्रा डिस्टेंस होगा याद रखिएगा एक्स्टा डिस्टेंस मतलब दोनों के डिस्टेंस का डिफरेंस चलिए बात हमको समझ में आ गई कि पॉइंट से यह जो यह वाला आप देख रहे हो मैं डैस इसकी डिस्टेंस एक्स माल ली जाए ठीक है तो अब हमें जितने भी इंफोर्मेशन जरूरत है जितनी जरूरत पड़ेगी उसको हम लोगों ने माल लिया एक चीज और कि आई करेंट फ्लो हो रही यानि हर एक टर यह नमबर अफ टर्न्स आएंगे नमबर आफ टर्णस in dx लेंथ अम्हमें पता है कि small n क्या है हमारा नमबर अफ टर्न सब्धी लिइंट लेंथ तो अगर हम डिस्टेंस से मल्टिप्लाई कर देंगे तो हमें पता लग जाएगा कि इस रीजन में कितने नमबर आफ टरूरत तो उसका क्या expression होगा यह class में पिछले वीडियो में जस्ट पीछले इसके वीडियो में किया जा चुका है आप वहां जाके इसको देखें तो magnetic field magnetic field add p due to n turns कितना होगा भाई आजाएगा आपका d b कि चुकि यह small है small element है तो म्यू नॉट एन म्यू नॉट एन आई ए स्क्वेर अपान टू ए स्क्वेर प्लस एक्स स्क्वेर पावर त्री बाई टू यह आपका पिछले वीडियो में किया जा चुका है वहां पर रेडियस आपने आर सपोस्ट किया होगा तो आ रहाया होगा अब एन की जो वैल्यू है इसमें रख दिया जाएं पुटिंग दे वैल्यू अफ एन या मिलने वाला है डीवी डीवी आपका मिल जाएगा मॉड अफ डीवी रखिए मू नाट एन मू नाट एन की वैल्यू हम लोग रखने वाले है एन इंटू डीएक्स आई ए स्क्वेर अपान टू अंडर रूट ए स्क्वेर प्लस एक्स स्क्वेर पावर त्री वाई टू डीएक्स तो चली अब हमें क्या करना है डीएक्स की वैल्यू निकालने है डीएक्स की वैल्यू अगर हम लोग इस को बार और सिंपलिफाइऔर ले तो ब Abbotton हो जाएगी तो डी एक्स देखिए है कहां यह डी एक्स है यह भी डी एक्स है तो जड़ा इस ट्राइंगल के बारे में सोचिए एम थोड़ा बड़ा बना रहे हैं और यहां पर आपका यह यह पर्पेंडिकुलर है क्यों अगर यह एंगल थीटा है तो यह भी थीटा होगा एंगल या इसे हम कह सकते हैं एकांतर कोंड हिंदी मेडियम में ठीक है तो आप देख सकते हैं कि यह यहां पर आ रहा है और कुछ इस तरीके से बन रहा है ठीक है तो जहां भी आपको ऐसा जेड़ दिखे तो आप क्या कर सकते हैं उसे एकांतर कोड यानी अल्टरनेट कि अद्धिवर और हमेगा आएं जो आपकाइब में कि आप यहां पे भी क्या गर सकते हैं अल्टेने टैंगल सब्सक्र रसकते दुजरा हम अपने अपने बाले में आते हैं जहां में जरूरत है और जो आपके 90 degree के opposite में होता है उसे हम hypotenuse यानि कर्ड बानते है तो यह MN आ जाएगा हमें निकालना यह है MN यानि dx तो dx को हम लोग यहाँ transfer कर दे that means MN को यहाँ transfer कर दे qn upon sin theta अब next काम हम लोग क्या कर ले इस qn की value निकालने qn की value कैसे निकालेंगे जड़ा देखिए अब यह जड़ा देखिए यह क्या है आपके दो कुछ इस तरीकिये से आपके line है जो d theta एंगल पर है आप इसको आर दोनों को suppose कर सकते हो क्योंकि यह बहुत infinitesimal बहुत सूच अतिसूच में दूरी लियाती है तो दोनों की दूरियाlık हम लोग क्या कर सकते है ऐही सपूस कर सकते है ठीक है तो यह ke अब को पता है कोड बराबर चाप बठे त्रिज्या यह हमें पता है ठीक है यानि एंगल इस इक्वल टू आर्क अपॉंड रेडियस यह आपका फॉर्मूला होता है बेसिक फॉर्मूला है ठीक है तो यहाँ एंगल हमारा डी थीटा है एंगल देने वाला है यह आपकी क्यूंड है तो क्यूंड अपान रेडियस आपकी आर सपोस की जारी हमें क्यूंड निकालना है तो क्यूंड की वैलू आजाएगी आर्ड थीटा तो जो आपके पास प्यूंड यह आया हुआ है टर्म इसमें हम क्या रख दे रहाने है राइड थीटा ектор recognizes qn is equal to rd theta mm value dx है mm value dx है और यह आपकी qn art d theta है ठीक है और यह आपकी sign theta है ठीक है तो यह आपकी dx की value हो गई जो हम यहाँ पर आगे रखेंगे रखते हैं यह पिर उसके बाद और modification जो होगा वो इसके बाद देखेंगे पहले रखते हैं पूटिंग दे वैल्यू आप डी एक्स म्यू नॉट स्मॉल एन आई अगला modification हम लोग यह कर सकते हैं जरा इसको देखा जाए कि यह आपका यहां से यहां तक की distance को x suppose किया गया और यह आपका radius of the cylindrical base है और यह आपका r तो जरा इसमें r को analyze करें तो r is equal to a square plus x square यह आपका पाइथागुरस theorem से हो जाएगा तो आप इस equation को जरा देखिए mu naught ni a square 2 r square bracket में रहेगा power 3 by 2 power 3 by 2 क्योंकि a square x square को हमने क्या किया r square की equal में लिख दिया into r d theta upon sin theta यह कुछ इस तरीके से आपका change हुआ अब इसमें एक छोटी सी और modification कर देंगे तो formula minimize हो जाएगा maximum minimize in the smallest term मतलब कम से कम turns में क्या हो जाएगा यह हमारा minimization हो जाएगा तो देखिए r square को अगर आप देखें upon 2 r cube into r d theta upon sin theta ठीक है एक r r से क्या हो गया है cancel हो जाएगा नीचे r square बचेगा तो हमारे पास आएगा mu naught ni a square upon 2 r square d theta upon sin theta ठीक है अब हम एक और थोड़ा सा modification करेंगे और इससे answer मतलब और minimization करेंगे चलिए इसी triangle में बात करते हैं m o p में यह आपका theta है ठीक है यह आपका 90 degree है यह a है यह x है और यह r है तो अगर इसमें हम sin theta लेते हैं तो हमें क्या मिलेगा sin theta is equal to a upon r मिलेगा square कर देंगे तो sin square theta is equal to a square upon r square तो जड़ा ध्यान से देखिए हमारे पास एक term आया हुआ है क्या a square upon r square तो अगर a square upon r square को sin square theta रख दें तो क्या बुराई है बिल्कुर रख सकते हैं हसानी से कर सकते हैं इसको हम लोग क्या लिखते रहे हैं sin square theta यह आपके पास d theta upon sin theta है एक आप cancel कर सकते हैं और एक बच जाएगा तो अब हमें इसकी जरूरत नहीं पढ़ने वाली तो मैं इसको हटा दे रहा हूँ चलिए क्या बचेगा हमारे पास हमारे पास बचेगा db is equal to mu naught n i a square upon 2 यहां से 1 sin theta d theta यह तो क्या हो गया आप कहेंगे इसके आगे क्यों नहीं चल रहे हैं इसके आगे क्या हम और इसों मिनिमाइज कर सकते हैं देखें म्यू आपका constant n क्या है आपका number of turns per unit length i is the current flowing through the coil and a is the radius of cylindrical base two is a constant as well तो अब देखें जो आपकी integration अगर हम करेंगे वो theta के respect में करेंगे और वेरिंग तर्म आपका केवल और केवल साइन थीटा है तो अब integration करना जब हम लोग सुरू में expression लिखे थे उसके बजाए यहां पर आसान पड़ने वाला है इस वज़ा से हम लोगों ने जो जद्दो जहाद जो महनत की है वो इसलिए की है कि sin theta को यहां पर हम लोग ले आए यानि कम से कम variable में ले आए तब integrate करें ऐसा ही आपको physics में जब भी derivation करते हैं तो आपको मन में कभी यह तो आता होगा कि derivation को कहां तक ले जाएं क्या आपकी extreme point होगी हम वहां पर derivation बंद कर देंगे तो derivation का मतलब होता है कि जब भी आप derivation करें तो इक बात याद रखेंगे आप देखेंगे भी कि हम derivation को कम से कम term में ले जाके छोड़ते हैं maximum जो possibility होती है उसमें क्या करते है कि कम से कम term आपके आजाएं जिससे हम क्या कर सकें किसी जैसे वाई है और इसको हम एक्स और जेड़ के टर्म में लिखना चाह रहे है तो वाई के dependence X और जेड़ पर आया आपने धे सारा calculation किया तो वाई को आपने X और Z में दिखा दिया यही आपको करना होता है physics के formula में अब हम लोग बात करते हैं एंगल की बारे में मतलब इसका integration कहां से कहां तक करेंगे आपने पी पॉइंट लिया तो पी पॉइंट में आपने यह क्या कर रहे है एक आप इधर एक तरफ एंगल लिजे कि इधर की तरफ एंगल लिजे तो एक करेंगे ऐल्फा भी टा से ठीक है यानि इनिश्यल हमारा जो जो ऑज़ा इंटीडरेशन ओगा एल्फाह 2-0 क्ल. और आप जब देख़े इंटीडरेट करेंगे तिए पूरा-पूरा टरम क्या होगा constant होगा बाहर आजाएगा mu not ni a square upon 2 bracket में क्या बचेगा sin theta d theta alpha to beta और integration आप करेंगे sin theta का integration minus cos theta होगा और upper limit और lower limit रख देंगे तो हमारा जो final expression बनेगा mu not ni upon 2 bracket में आप देखें अगर आपको दिक्तत हो रहे तो ऐसे देखें क्या होगा minus cos theta आएगा और नीचे आपका alpha और beta अब theta की जगा आप क्या रखेंगे एक बार upper limit रखेंगे एक बार lower limit रखेंगे ठीक है और आप जब रखेंगे तो minus cos beta minus minus plus होके cos alpha देगा तो cos alpha आपका आगया जाएगा यह minus की वज़े से ऐसा हो रहा है याद रखेंगा mu not ni upon 2 bracket में आपका cos alpha minus cos beta तो यह आपका formula होगा किसी solenide की वज़े से magnetic field at the axial point या inside the point ठीक है इसको आप note करें फिर इस पे cases discuss करते हैं अब बात करते हैं अलग-अलग cases के बारे में और पहले बात करेंगे कि solenide बहुत लंबा हो बतलब long solenide हो infinitely long हो या बहुत solenide बहुत थीन हो दोनों बाते एक ही होंगी कैसे एक होगी यह पहले की वीडियो में बताया जा चुका है अगर आप किसी चीज को क्या करें दूर से देखें तो आपको छोटा दिखेंगा या उसको क्या करें वास्तों में चोटा दोनों बाते एक ही बा है और इस वेरी स्मॉल है तो दोनों बातों में आपके देखें यह तो आपके फिक्स टर्म रहने वाले ना वैरिंग टम कौन होगा यह वह इसको जरा अनलाइस करते हैं क्या होगा आप देखें यह पॉइंट है आपने लिया हुआ है यह आपने अलफा लिया हुआ है और आप मालीजी बीटा कैलकुलेट कर रहें ठीक है तो अगर आप इधर की बात करें यह अगर लंबा सॉलिनाइड है तो आप क्या करेंगे अलफा को आप क्या लेंगी एंड पे दूसरे एंड पे तो आपका क्या मिलने वाला जैसे लॉंग देखें लॉंग की तरफ जारा है इस point को लेंगे तो बीटा ये होगा तो जैसे जैसे आप right side में जाता जाएंगे बीटा की value बढ़ती जाएगे और एक समय आएगा कि बीटा की value क्या हो जाएगी पाई हो जाएगी यानि infinitely long solenide के लिए हमारा जो alpha होगा वो हो जाएगा जीरो को टेंड करेगा और वहीं बीटा हमारा पाई को टेंड करेगा 180 डिग्री को तो भी क्या हो जाएगा हमारा maonae ni upon to a cos alpha यानि cos 0- cos beta मतलब 180 maonae ni upon to cos 0 की value 1 होती है cos 180 की value minus 1 तो यह 1-1 कर तो यह प्लस वन हो जाएगा तो बीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी 1 1 2 कैंसिल हो जाएगी आपको वैल्यू देगी मिव नौ टैनाइट तो यह मैंगेटिक फिल्ड आपको देगा आपको याद नहीं तो मैं छोटा च्रिक बताता हूं जिस पर आप वैल्यू से याद कर सकत है लेकिन 180 270 हमें confusion होती है तो आप देखे जब आप साइन के लिए बात करें साइन के लिए ध्यान दीजेगा साइन तो यह 0 होगा यह 180 और यह 90 270 होगा आप जब इस एक्सिस पर कोई एंगल लेंगे तो साइन हमेशा 0 देगा यानि साइन 0 आपको 0 देगा साइन 180 0 देगा अ है- है आप आप यहा लिए है तो अपने साइन की वैल्यू माइनस वन देगा अगर आप यहाँ पिस्टे करते हैं तो 0 यहां पर याद रखेंगे तो यह पित जब के गशे प्लिए है उन देता है त Rocket कर देने पड़ेगा तो उस इन से कोई उन तक तक जाना है अब माइनश वन उसकी ली स्ट वैलिउ होके उसको फिर से वापस आना पड़ेगा और एक पूरा कोडिनेट को क्रॉस करने में वन वैल्यू क्रूस करनी पड़ेगी तो 1010-101 इस तरीके से अब आप 0 ले लिजिए 180 ले लिजिए यानि इस एक्सिस पर आप रहिए आपको कॉस क्या देगा यहां पर माइनस वन देगा और इस पर रहेंगे तो जीरो देगा तो यहां पर देखें कॉस मनेटी था कॉस मनेटी की वैलू माइनस वन तो इस ट्रिक से आप बहुत जल्दी से कॉस और साइन के चले बात करते हैं दूसरे केस की हैं दूसरा केस की अगर हमारा सोलेनाइट का जो पॉइं तक है पी अगर वह वह क्या हो जाए बीच में हो जाए तब क्या होगा बीच में मतलब आपका infinite solenoid है और उसमें हम लोगों ने क्या किया एक जो पॉइंट्स लिया है पी उसको किनारे पर ले ले क्या ले ले एंड पर ले ले तो होगा क्या देखिए आपका आपने इसको यहां पर पॉइंट लिया तो जो आपका यहींध किनारे अय हो तो क्या होगा आपकी आलफा तो जी रो हो जाएगा और भीटा हो जाएगा पाइबाइट या निंदि तो अब तेखिए अगर कॉसल्फा जिरो तो सिर्फ आपको यहां वन मिलेगा तो किनारे पर आपको जो मैगनेटिक फिल्ड मिलेगा वह जस्ट हाफ होगा आप देख सकते हैं ठीक है तो इस तरीके का आपका एक्स्प्रेशन आता जाएगा अब हम लोग इसके थोड़े से नेचर की बात करते हैं कैसे आप देख रहे हैं तो आपने देखा कि जब हम क्या हो रहे हैं बीच ओ बीच हैं किसी थिन सेलोनाइट पर तो मैगनेटिक फिल्ड क्या मिल रहा है आपको इस इक्वल टूब्यू नौट एनाई मैक्सिमम मैगनेटिक फिल्ड कहां मिलेगा बीच वाले पॉइंट पर और जैसे-जैसे किनारे पर आएंगे तो खाफ मैगनेटिक फिल्ड मिलेगा तो यह आप सबोस्का लीजिए कि आप एक किनारे पर है ठीक है तो यहां पर मैगन किनाइड में अंदर की तरफ मैगनेटिक फिल्ड बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी और कितना पहुचेगी मैक्सिमम और उसकी वैल्यू क्या होगी मियू नौट एनाई फिर उसके बाद फिर आप जैसे आप देखे एक किनारे से चले यहां पर पहुचे तो आपने य तो नौट का मेगनेटिक फिल्ड का ग्राफ कुछ इस तरीके से होता है अब जो क्वेशन पूछे जा सकते हैं यह तो फॉर्मूले से रिलेटेड पूछे जा सकते है वालग बात है एक यह पूछा जाता है कि मैगनेटिक फिल्ड को स्ट्रॉंग बनाने के लिए किया जात है हम लोग क्या करते हैं जो cylindrical hollow cylinder था खोखला आपका बेलन था उसके अंदर क्या करते हैं फेरो magnetic material इंसर्ट कर देते हैं तो इसको द्रहा important points में लिखते चलेंगे वी इंसर्ट अब फेरो magnetic material यानि लौ चुम्बक की जो materials होते हैं इंको फेरो magnetic materials बोलते हैं फेरो magnetic materials टू इंक्रीज दा magnetic field due to solenide solenide में magnetic field को बढ़ाने के लिए हम लोग क्या करते हैं फेरो magnetic material रखते हैं क्योंकि फेरो magnetic materials क्या करता है आज पास की magnetic field lines को allow करता है कि वो उसके थ्रू okay जाए इस बज़े से आपको magnetic field stronger मिलने लेगी दूसरी पॉइंट यह कि किस पोल पर मतलब अगर हम बात करें कि यहां पर आपने देख रहा इस तरह आपने देखा कि कहा कि मैंने शुरू में ही बोला कि आपको अगर यहां पर अगर clockwise current दिख रही है तो यहां पर आपको क्या दिखेगी anti clockwise तो किस इंड पर कौन सा पोल क्रीट होगा उसको जानने की जरुवत है तो अगर if current is looking in clockwise direction तो आपको कैसे पता लगेगा आपने देखा चलिए मालीजे मैंने देखा इस तरीके से आपको यह बताना है कि वहां पर कौन सा पोल क्रीट होगा क्योंकि मैगनेटिक फिल्ड अगर प्रड्यूस कर रही है आपकी सुलनाइट तो इसकी मैगनेटिक पॉल्ड होनी चाहिए तो किस तरीके से देखेंगे हम लोग अब हम लोग क्या कर लेंगे जैसे इसका है उसी करीके सम रिखेंगे अब यह देखें दो ही पोल सोते हैं नौर्ट और साउथ इससे कॉन साच है अगर आपको दिक्कत होती है कुछ लोग कोई भी बना देते हैं सब चली आप मैं ऐसे ही बनाता हो दोनों केसे में यह मैंने ऐसे बना लिया और यह ऐसे बना लिए अब मैं इसको मिलाता हूं, तो क्या यह आपका N है? क्योंकि N तो आपका ऐसे होता है, तो यह N नहीं है, तो दूसरा क्या pole होगा? South pole होगा, ठीक है? तो यहाँ पर आपका South pole create होगा, जब आपको current क्या होगी? किसी end में clockwise direction में देखेगी तो वहाँ पर आप जान लीजिए कि south pole जैसा वो काम करेगा ठीक है इसके opposite में बात करें यानि current, if current is in anticlockwise direction anticlockwise direction तब क्या होगा, आप देखें, यहाँ पर मैंने लिया और यह मैंने कुछ इस तरीके से करा है तो यहाँ पर आपको क्या होगा, नौर्थ पोल मिलेगा यानि current आपका क्या हो, अगर anticlockwise direction में किसी turn पर आपको दिख रहा है, तो वह आपका North Pole जैसा solenide वे act करेगा, तो इस तरीके से आप जान सकते हैं कि कहाँ पर कौन सा pole create होगा, यह आप से पूछा जा सकता है, इस वज़े से इस पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा चली, आगे चलते हैं, कुछ और बाते करते हैं इस पर, अब बात करते हैं, अगर हमारा solenide बहुत क्या हो, थिन या लंबा हो या बहुत लॉंग हो, तो आपको अंदर जो finite length की है, या उसकी जो size है, वो थोड़ी मोटी है, तो आपको किनारे पे बहुत ही minor magnetic film मिलेगा, और थोड़ी दूर चले जाएंगे, तो 0 मिलेगा, इस बात का आप याद रखेंगे, ठीक है, किनारे पे आपको मिलेगा, और, sorry, किनारे पे आपको just नहीं मिलेगा, थोड़ा is given, ठीक है, तो आप ऐसा कर लिजे, कि B आपका inside क्या होगा, uniform होगा, और किनारे पे magnetic field आपको 0 मिलेगा, या अगर आपको solenoide कुछ इस तरीकेस दे दिया जाए, तो inside में आपको magnetic field uniform मिलने वाली है, और किनारे पे magnetic field 0 मिलने वाली है, सारी बाते तो हो गई, लेकिन अभी हम हम लोग को यह नहीं जान पाए कि magnetic field का direction कैसे निकालेंगे solenoide में, तो हम लोग use करेंगे right hand curl का, यानि right hand को हम क्या करेंगे, current के direction में curl करेंगे, और जो thumb express करेंगा, वो क्या express करेंगा, magnetic field, to find the direction of magnetic field due to solenoid, we will use right hand Curl rule, Curl rule, ठीक है, इसे grasp rule भी कहते हैं, यानि अगर आपको कुछ इस तरीके solenoid दिया है, और सही से बनाया जाने तो आपको confusion होगी, कुछ इस तरीके से, ठीक है, और आपने देखा कि कुछ इस तरीके से, यानि ऐसे magnetic current flow करेंगे, कैसे, ऐसे, अगर आपको समझने में दिक् तो आप अपने घडी के direction में मिला लीजिए, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, आप देखेंगे क्या करना है, अपने fingers को किस तरीके से rotate करना है, जैसे हमारी current कर रही है, तो हम क्या कर रहे है, वाच के direction में ले रहे हैं, तो वाच क्या होगा, किस तरीके से अगर मैं इधर दे चलिए आज के लिए इतना है नेक्स्स वीडियो हम लोग इसके बातकरेंगे Tears Lawं से ही को जैसा हम खैर बातकरेंगे तो करेंगे लेकिन में में आईसे तो मिल सकते हैं इसलिए इसलिए आप करता हूं आपको वीडियो पसंद आ रहे हो नेक्स संडे को आप टेस्ट के लिए कल जो संडे आने वाला है तो आप इसके लिए टेस्ट के लिए टापिक जो होंगे हो बायो शावटला के मैगनेटिक फिल्ड के आपके क्वेश्चन सोगे तो आप उसको करिएगा और झाल